सो हे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का चैनल URJAMAN में। और इस वीडियो में बात करेंगे हम लोग दस हज़ार के अंदर बेस्ट फ़ोन के बारे में। दस हज़ार के अंदर का जो बेस्ट फ़ोन आ रहा है अभी के टाइम में, तो ये आने वाला है Vivo T three lite five G turbo. क्यों? क्योंकि सबसे पहली बात कि आपको ये देखो ग्यारह हज़ार चार सौ निन्यानवे वेरिएंट में रुपीज़ में छः जी बी मिलेगा और चार जी बी का लगेगा दस हज़ार चार सौ निन्यानवे। बट आप अगर कार्ड ऑफ़र लगाते हो तो आराम से आपको दस हज़ार के आसपास में मिल जाएगा। इसके बाद बात करते हैं, इसमें जो प्रोसेसर लगा हुआ है वो अच्छा, काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर लगा हुआ है। आपने मीडियाटेक का six one double zero plus सुना होगा, जो कि एक अच्छा परफॉर्मेंस देता है। गेमिंग भी उसमें अच्छी हो जाती है, ठीक ठाक नॉर्मल एवरेज गेमिंग हो जाती है अल्ट्रा में, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इसमें दिया हुआ है मीडियाटेक का डायमेंसिटी थर्टी से सिक्सटी थ्री हंड्रेड वाला, ठीक है। उसमें भी सेम आपको अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। और इसमें एक चीज़ बात क्या अच्छा है कि इसमें कैमरा जो है वो सोनी का सेंसर लगा हुआ है, पचास मेगापिक्सल सोनी का सेंसर, सेल्फी आठ ही मेगापिक्सल है। सिर्फ एक ही ख़राब बात है इसमें कि आपको इसमें चार्जर देखने को नहीं मिलता है, लेकिन आप जब स्टार्टिंग में लोगे तो आपके स्टार्टिंग में ही परचेस करने के साथ में आपको मात्र तीन सौ रुपये में एक चार्जर ही देगा, बट वो चार्जर ज़्यादा पावरफुल नहीं होगा, बस दस वाट का ही होगा। तो इससे ज़्यादा पावरफुल तो मेरे ख्याल से आपका पुराने फ़ोन के चार्जर होंगे आपके घर में अवेलेबल ऑलरेडी, जिसमें आप इसमें कनेक्टर देगा, ये वाला U S B C type connector देगा, इससे आप अपना काम चला सकते हो पुराने चार्जर के साथ। इसके बाद बात करते हैं इसमें और क्या है कि मीडियाटेक का आपको ये तो बता दी कि प्रोसेसर में अच्छा खासा धांसू है, ठीक है। पचास मेगापिक्सल का सोनी का ए आई कैमरा दिया हुआ है, अच्छा काम करेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। इसके बाद रैम भी इसमें सिक्स जी बी दिया हुआ है, जो कि बहुत अच्छी बात है। मतलब सिक्स जी बी वेरिएंट ही लेने से आपको लिए बेटर रहेगा। इसको एक्सटेंड कर सकते हैं आप सिक्स जी बी तक। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, नाइन्टी हर्ट्ज़ का डिस्प्ले है। इसके बाद आपको देखो I P sixty four dust and water resistance है, मतलब हल्का फुल्का बूंद वगैरह छींटा चला जाएगा, कोई बात नहीं, ठीक है। इसके बाद और तो कुछ नहीं, हेडफोन जैक भी है इसमें, सी टाइप का चार्जिंग सपोर्ट है। फ़ोन देखने में सेक्सी है, दो कलर में आता है मेरे ख्याल से, हाँ ये है वाइब्रेंट ग्रीन और एक वाइब्रेंट ब्लैक, ठीक है। ये जब भी आएगा फर्स्ट सेल में तो उसको परचेज़ कर लेना, ठीक है। फ्लिपकार्ट एक्सेस कार्ड लगा करके, चाहे दूसरा कार्ड लगा करके, किसी दोस्त के पास अगर होगा तो। तो ये आपका फ़ोन जो है वो काफ़ी बेस्ट रहने वाला है दस हज़ार के अंदर। अब एक इंपॉर्टेंट बात वो ये है कि इसका जो प्राइस रखा गया है वो दस हज़ार के अंदर ये लोग इसलिए मैनेज कर पाए क्योंकि इसमें से चार्जर हटा दिया गया है। अगर चार्जर इसके साथ देते, सपोज़ करो तीस वाट का या चालीस वाट का, तो आराम से इसका दाम भी बारह तेरह हज़ार के वही प्राइस रेंज में पहुंच जाता, चौदह हज़ार बारह तेरह हज़ार के प्राइस रेंज में पहुंच जाता।
तो इनका ये मार्केटिंग स्ट्रैटेजी है कि दस हज़ार के अंदर एक बेस्ट फ़ोन देना है, ताकि ये ऑटोमेटिक खुद की मार्केटिंग कर देगी, दस हज़ार के अंदर बेस्ट फ़ोन, ठीक है। बट चार्जर इन लोगों ने हटा दिया है। तो आपके घर में पहले से कोई चार्जर है अच्छा पावरफुल, तो आप उससे चार्ज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। वरना ये फ़ोन जो है इस प्राइस रेंज में बहुत ही बेस्ट है, लेने लायक है, एकदम धांसू। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो समझ में आया होगा। और इसके ऊपर डिटेल में बात करेंगे गेमिंग को सिर्फ लेकर के। फिलहाल तो ये सिर्फ एक ओवरऑल ओवरव्यू था। तो जब भी ये आता है ये एक मस्ट लेने वाला फ़ोन है। ओके गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करो। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.